अक्सर आजकल आर्टिकल 370 बहुत ही चर्चे में है। लोग कहते हैं कि मोदी जी ने आर्टिकल 370 जम्मू और कश्मीर से हटा दिए। तो देखते हैं आर्टिकल 370 है क्या और उसको हटाने पर क्या प्रावधान हुए। तो अनुच्छेद 370 भारतीय संविधान का एक प्रावधान था जो जम्मू और कश्मीर को विशेष स्वतंत्रता प्रदान करता था। अब देखते हैं इसमें कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स। विशेष स्वतंत्रता क्या थी? अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू और कश्मीर को भारतीय संघ के अन्य राज्यों से अलग एक विशेष दर्जा प्राप्त था। यह राज्य को अपना संविधान रखने और कुछ मामलों में केंद्र सरकार से अलग कानून बनाने की अनुमति देता था। दूसरा, केवल तीन विषय पर, रक्षा, विदेश मामले और संचार जैसे तीन विषयों पर ही भारतीय सांसद का अधिकार था, जबकि बाकी विषयों पर राज्य का अपना अधिकार था, यानी कि जम्मू और कश्मीर का था। तीसरा है संविधान का प्रवर्तन। तो संविधान के प्रवर्तन में जम्मू और कश्मीर में भारतीय संविधान की धारा 370 के अलावा किसी अन्य धारा का प्रवर्तन नहीं होता था। राज्य का अपना संविधान था जो 1956 में अपनाया गया था। राष्ट्रपति का आदेश चौथा, अनुच्छेद 370 के तहत कोई भी संविधान संशोधन या भारतीय कानून जम्मू और कश्मीर पर लागू करने के लिए राष्ट्रपति के आदेश और राज्य की संविधान सभा की सहमति आवश्यक थी। पाँच पांचवा धारा पैंतीस ए, अनुच्छेद 370 के तहत धारा पैंतीस ए भी लागू की गई थी, जो राज्य के स्थायी निवासियों को विशेष अधिकार और सुविधाएँ प्रदान करती थी। अब देखते हैं अब देखते हैं पाँच अगस्त 2019 का संशोधन। पाँच अगस्त उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को भारत सरकार ने अनुच्छेद 370 के अधिकांश प्रावधानों को हटा दिया। इस कदम के तहत विशेष दर्जा समाप्त, अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू और कश्मीर का विशेष दर्जा समाप्त कर दिया गया, यानी कि वो अन्य राज्यों के जैसा ही हो गया। संघ राज्य क्षेत्र जम्मू और कश्मीर और लद्दाख को अलग अलग केंद्र शासकीय प्रदेशों में विभाजित किया गया, यानी कि यूनियन टेरिटरीज में रखा गया अलग अलग। भारतीय कानून का प्रवर्तन, अब जम्मू और कश्मीर में भारतीय संविधान के सभी प्रावधान और भारतीय कानून पूरी तरह से लागू होंगे। इस संशोधन के बाद जम्मू और कश्मीर भारतीय संघ का एक सामान्य राज्य बन गया और वह भारतीय कानून और संविधान के सभी प्रावधान लागू हो गए।